नमस्कार, मेरा नाम है Gyanendra और आप देख रहे हैं swaraj media network. आज हम भारत के दूसरे एयरक्राफ्ट कैरियर INS Vikrant के बारे में चर्चा करेंगे। बता दें कि इसका समुद्र में दूसरा ट्रायल भी चल रहा है। यह विमान वाहक युद्धपोत पूरी तरीके से स्वदेश में निर्मित है। इसकी खास बात यह है कि यह पूरे तरीके से अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है। बता दें कि भारत के पास इससे पहले भी एक विमान वाहक युद्धपोत है जिसका नाम है INS Visakhapatnam, जिसकी मौजूदगी ही दुश्मनों के लिए सिरदर्द साबित होती है। बताया यह जा रहा है कि अगले वर्ष तक INS Vikrant भी भारतीय नौसेना में शामिल हो जाएगा, जिसकी वजह से दुश्मन देशों के दांत भी खट्टे हो जाएंगे। चीन के पास महज 2 विमान वाहक युद्धपोत इस समय मौजूद हैं, जबकि पाकिस्तान के पास अभी तक एक भी विमान वाहक युद्धपोत मौजूद नहीं है। अगर भारत के पास ऐसे में 2 विमान वाहक युद्धपोत मौजूद हो जाते हैं तो सोचिए कि भारत को किस प्रकार मजबूती प्रदान मिलेगी, खासकर नौसेना को। बता दें कि INS Vikrant जो विमान वाहक युद्धपोत है, यह पूरी तरीके से कोची शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा बनाया जा रहा है। इसका पिछले वर्ष पहला ट्रायल भी किया जा चुका है, जो पूरी तरीके से सफल भी हुआ था और इस साल दूसरा ट्रायल चल रहा है। INS Vikrant जो इस युद्धपोत का नाम है, वह एक संस्कृत का शब्द है। इस विमान वाहक पोत का आदर्श वाक्य है जयमा समयुधि स्पर्धा, जिसको ऋग्वेद से लिया गया है। हिंदी में इसका अर्थ है जो मुझसे युद्ध करेगा उसे मैं परास्त कर दूंगा। ऐसे में अगर यह भारतीय नौसेना में INS Vikrant शामिल हो जाता है तो इससे दुश्मन देश काफ़ी सदमे में आ सकते हैं, क्योंकि अगर देखें तो अभी तक चीन के पास महज 2 विमान वाहक युद्धपोत इस समय मौजूद हैं, वहीं पाकिस्तान के पास इस समय एक भी विमान वाहक युद्धपोत मौजूद नहीं है। अगर दूसरा विमान वाहक युद्धपोत भारत के बेड़े में शामिल हो जाता है तो इससे समुद्री रक्षा भी भारत की काफ़ी बढ़ जाएगी। इस वीडियो के संदर्भ में आपके क्या विचार हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।